Hello everyone, welcome back to our channel lifestyle with shikha में। कैसे हैं आप सब? I hope are you doing well. स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। इसी आशा के साथ मैं आज का ब्लॉग शुरू करती हूँ। तो आने वाली है दिवाली। दीपावली पे हम बहुत सारी चीज़ें अपने घर में नई लेते हैं डेकोरेशन के लिए और घर को सजाते हैं। तो इस बार मैंने डिसाइड किया है कि मैं कोई भी मार्केट से नई चीज़ परचेज़ नहीं करूँगी। जो मेरे पास पुराने पहले के आइटम्स हैं उन्हीं में थोड़ा सा मैं चेंजेस करूँगी, कुछ कुछ चीज़ें ऐड करूँगी और कुछ नए DIYs बनाऊँगी। तो बहुत सारे लोग हैं जो DIY करना पसंद करते हैं और जिन्हें घर पे बनी हुई चीज़ें बनाने का क्रेज़ होता है, शौक होता है कि मैं भी बहुत सारे DIYs करती हूँ। जब मैं यूट्यूब नहीं करती थी तो भी मैं घर में बहुत सारी चीज़ें बनाती रहती थी। तो चलिए बनाते हैं आज डेकोरेशन के बहुत सारे आइटम्स, लेकिन उनको बनाने के लिए हमें बहुत सारे मटेरियल की नीड होगी, जिनमें से कुछ हम घर पे बनाएंगे क्योंकि ये आइटम्स बड़े महंगे भी मिलते हैं। जो मैं बीट आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, मेरे यहाँ तो दस रुपये की एक बीट मिलती है, तो और बीस से तीस रुपए के ऊन में हम पाँच से छः सौ रुपये की बीट बना लेंगे और टाइम हमें लगेगा डेढ़ से दो घंटे। तो इन बीट्स को बना के हम बहुत सारे DIYs में यूज़ करेंगे, जो कि आगे मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe, bell icon को भी जरूर हिट कीजिएगा जिससे सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलते हैं, बीट्स बनाते हैं और आपको अगर पसंद आएगा आइडिया, मैं दो टाइप्स के बीट बताऊंगी तो कमेंट जरूर कीजिएगा। और तो ये जो हम बीट्स बनाएंगे इनसे हम बहुत सारे टी लाइट्स, तोरण और हैंगिंग्स बनाएंगे। तो इसके लिए आप भी अगर इंटरेस्टेड हैं तो इन बीट्स को बना के रेडी करिए, फिर हम बनाएंगे बहुत सारे DIYs मिलके। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले मैंने यहाँ पे ये एल्युमिनियम फॉइल ले लिया है, जो कि बहुत पुराना है, जिससे देखिए कलर इसका थोड़ा सा डिफर कर गया है क्योंकि हम इसको यूज़ नहीं करते, बहुत दिनों से हमने एल्युमिनियम फॉइल यूज़ करना छोड़ दिया है। तो इसको हमें फोल्ड करना है कुछ इस तरीके से। पहले फोर इसे इस तरीके से फोल्ड करना है, फिर इनको इस तरीके से पतला फोल्ड करना है। इस तरीके से हमें एक रोल बना लेना है पतला सा। देखिए,
तो यहाँ पे हमने एक पतली सी स्ट्रिप ले ली है और ये लिया है एक पेन और इसके ऊपर हमें इसे रोल करना है। बहुत ही आराम से प्रेस करते हुए दोनों कॉर्नर को हमें हाथों से दबाते हुए इस तरीके से फिंगर की हेल्प से बनाना है रोल को। देखिए टाइटली रोल करेंगे और किनारों को अच्छी तरीके से प्रेस करते जाएंगे। हाफ से भी ज़्यादा रोल को जब हम इस तरीके से रोल कर लेंगे, फिर जो ये बचा हुआ हमारा
रोल है। इसको अच्छी तरीके से से हाथों से दबा के थोड़ा सा शेप इसका इस तरीके से कर लेंगे और इनको सिर्फ हमें बीच में करना है, साइड साइड पे इन्हें नहीं रखना है, तो बीच में ही सिर्फ करना है जिससे कि मोती का परफेक्ट शेप आए। तो देखिए जैसे यहाँ पे वीडियोस में दिखाया जा रहा है इसी तरीके से आपको रोल करना है और अच्छी तरीके से हमें प्रेस कर देना है जिससे कि मोती हमारी एकदम हार्ड रहे कि जब हम उसको इस पर ऊन लगाएं तो ये मुड़े नहीं। तो देखिए इस तरीके से पहले हमें रेडी कर लेना है, फिर एक छोटा सा टुकड़ा लेना है फॉयल का और उसमें इस तरीके से देख लपेट लेना है हमें और पेन से इसको अंदर की तरफ प्रेस कर देना है। बस एकदम नीट एंड क्लीन हमारी ये फॉयल की बीट बनकर रेडी हो जाएगी। इसी तरीके से हमें दूसरे तरफ भी कर लेना है। और हाथों से अच्छे तरीके से प्रेस करके एकदम बीट जैसा हमें इसको बना लेना है। देखिए कुछ इस तरीके से। तो इसी तरीके से मैंने कई बना लिए हैं। पहले बहुत सारी मैंने मोतियाँ पहले से बना रखी है, लेकिन कुछ मैं आपके साथ शेयर जो कर रही हूँ तो दिखाती हूँ। इस तरीके से देखिए हमने बना लिया है एक साइज़ का ही। अब यहाँ पे लिया है मैंने ऊन, तो ऊन मेरा बहुत पतला है तो इसको डबल कर लेंगे हम। और यहाँ पे मैंने लिए प्लास्टिक की सुई जो बच्चों के प्रोजेक्ट के लिए आती है, टॉय वगैरह में रहती है। आप यहाँ पे स्वेटर बुन सिलने वाली सुई भी ले सकते हैं। डबल करके मैंने लगा लिया है इसमें इनको नॉट, जो कि चार फोल्ड हो गया है। अब बीट को इसी तरह से हमें जैसे कि वीडियोस में दिखाया गया है हमें कवर कर देना है पूरा अच्छी तरीके से। पूरे जो हमने फॉइल की बीट बनाई है इसको ऊन से कवर कर देंगे हम। जिस भी कलर का आप बीट बनाना चाहते हैं। और आप गोटा पट्टी की जो लेस आती है गोटा पट्टी, उससे भी बीट को कवर कर सकते हैं। मैंने दोनों तरह की बनाई है। तो इस तरीके से पूरा हमें इनको अंदर से इंसर्ट करके बढ़िया से एकदम प्रेस करके नीटली अच्छे तरीके से कवर कर देना है। पूरा मोती जो हमारा कवर हो जाएगा। इस तरीके से ऊन से सारा हमारा बीट कवर हो गया है और एकदम देखिए मोती के शेप में आ गया है। यहाँ पे मैंने लिया गोटा पट्टी वाली लेस। आप इसको ग्लू की हेल्प से भी पेस्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे इसी ऊन के साथ इसको नॉट बना दूँगी और अच्छी तरीके से हमें दो नॉट लगा लेना है और बचा हुआ जो एक्स्ट्रा ऊल है और गोटा पट्टी उसको काट देंगे। और इसमें फिर हम लेंगे सुई और सुई को अंदर से इंसर्ट करेंगे जिससे कि जो नॉट लगी है वो अंदर चली जाएगी। ये मुझे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है और इजी भी। तो इस तरीके से हमें इसको पांच बार
गोटा पट्टी को थोड़ी थोड़ी दूर पे इस तरीके से, इस तरीके से लगा देना है, जैसे कि मार्केट में जो हम मोती लेते हैं, जैसे बनी होती है, सेम उसी तरीके से बनाना है। अब इसको कट कर देंगे एक्स्ट्रा और थोड़ा सा ग्लू लगा के लास्ट में यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। बस हमारी बीट बनकर रेडी हो गई, एकदम परफेक्ट, देखिए एकदम मार्केट जैसी। तो इसी तरीके से मैंने बहुत सारी बना ली है अलग अलग कलर की, शेप की, कुछ छोटी कुछ बड़ी। ये गोटा पट्टी की गोल बनाई है, कुछ थोड़ी लंबी टाइप की बनाई है। और अब चलिए दूसरा तरीका आपको बीट बनाने का मैं बताती हूँ।
सिलाई के जो धागे होते हैं उनकी जो रील होती है ये वो है, इनसे हम बनाएंगे मोती। इनको बनाना बहुत ही ईजी है और बहुत परफेक्ट मोती इनसे बनती है। और ये आपको आपके जो टेलर मास्टर होते हैं या बुटीक जहाँ भी आप कपड़े वगैरह बनाते हैं वहाँ ईजिली मिल जाते हैं। आप उनसे बोलेंगी मैं भी अपने मास्टर जी से ही लेके आई हूँ। तो चलिए इनसे बनाएंगे मोतियाँ। एक हम लेंगे, इनको यहाँ से दो पार्ट में हम कट करेंगे तो ये तीन बन जाएंगे और इन्हीं से हम बीड्स बनाएंगे। तो चलिए कैसे बनाना है प्रोसेस मैं आपके साथ शेयर करती हूँ।
तो इनको यहाँ पे मैंने दो पार्ट में इस तरीके से कट कर लिया है और ये हमारे पास एक रील के ये जो भी रोल है इससे तीन बीट बनेंगी। और यहाँ पे मैंने पुराना ऊन लिया है जो कि स्वेटर, पुराने स्वेटर उधेड़ के जो रखे रहते हैं वो ऊन है। आप चाहे तो यहाँ पे थ्रेड भी मोटा वाला लगा सकते हैं। इस तरीके से टाइटली हमें बीच में ऊन को लगा देना है और यहाँ पे डबल not लगा दी है मैंने। और ये मुझे ज़्यादा आसान लगता है और ज़्यादा परफेक्ट मोती मुझे इस तरीके से बनी हुई लगती है, तो इस तरीके से मैंने बना लिया है। और जिस प्रोसेस से हमने फॉयल वाले बीट को कवर किया था उसी तरीके से इसको भी कवर करना है। तो यहाँ पे मैं फटाफट इनको भी कवर कर ले रही हूँ। तो मैंने बहुत सारे कलर के बीट बना लिए हैं, जिससे कि जो भी चीज़ मैं बनाऊँ तो मल्टी कलर की भी जहाँ नीड हो वो भी बना लूँ और एक कलर का भी। तो इस तरीके से फटाफट से इस पूरे बीट को हम कवर कर देंगे। सेम प्रोसेस से इसमें भी हमें गोटा लगा देना है और इस बीट को हम पेपर से भी बना सकते हैं और कतरन से भी, लेकिन मुझे ये दो तरीके ज़्यादा बेटर लगे तो मैंने आपके साथ शेयर किया। और हमारे बहुत ही परफेक्ट इजी वे में सारे बीट्स बनकर रेडी हो गए। तो यहाँ पे देखिए मैंने मल्टी कलर के बीट्स बना लिए हैं। अब इन बीट्स का यूज़ करके हम बहुत सारी चीज़ें बनाएंगे, तो उसके लिए आपको नेक्स्ट ब्लॉग तक वेट करना होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। और अगर इन बीट्स को आपने बनाया तो कमेंट भी कीजिएगा।
मिलते हैं आपसे।
नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye, take care, thank you for watching.